विश्व की प्रिस्ट पूमी जितनी एतिहासिक है उतनी ही अलोकिक अद्बुद और रहस्यमय भी है प्रकृती की गोद में विराजवान ये संसार कई रहस्यों को खुद में समेटे हुई है पुद्रत के कुछ ऐसे ही दिव्य अविश्वस्नी ये रहस्यमय इस्थानों ने मानों को सोचने पर मजबूर किया है आज भी कुछ ऐसे रहस्य इस ब्रह्मान में दफन है जिनकी गुत्ती सुल्चाने में वैक्यानिकों ने भी हाथ खड़े कर दिये है ये सभी रहस्य से आज भी पहली बरी हुई है जिनका जवाब शायद ही कोई दे पाए हिंद महासागर और प्रशान्त महासागर का पानी आपस में नहीं मिलता सुनकर ही बड़ा ताज्जुग होगा क्या ऐसा संभव है? क्या स्रिष्टी के इस अद्बुद नजारे को आपने कभी देखा है? बहुत से सवाल है लेकिन इस रहस्य का जवाब मिलना मुश्किल है हिंद महासागर और प्रशान्त महासागर का पानी सदियों से आपस में नहीं मिले ये अनोखा द्रिष्य अब पहली बार लोगों तक पहुचा जब गेंट स्मित नाम के फोटोग्राफर ने जुलाई 2010 में अलास्का की एक तस्वीर को इंटरनेट पर डाला उसके बाद ये तस्वीर वाइरल हो गई और तमाम समुद्री वैग्यानिकों के सामने ये रहस एक चुनोती के रूप में खड़ी हो गई आपकी जानकारी के लिए बता दे कि हिंद महासागर और प्रशान्त महासागर अलास्का की घाड़ी में आकर मिलते हैं हैरान करने वाली बात ये है कि ये दोनों महासागर आपस में मिलते जरूर है लेकिन इसका पानी आपस में एक डूसरे से कभी भी मिश्रित नहीं होता प्रकृती का ये अद्बुद नजारा आस्चेरे चकित करने वाला है लेकिन ये सत्य है वैग्यानिकों का ऐसा मानना है कि प्रशान्त महासागर का अधितर पानी ग्लेशियर से पिखल कर आता है जिस वजह से इसका रंग हलका नीला होता है वही हिंद महासागर का पानी नमत और लवडों की वजह से गहरा नीला है जिस कारण दोनों में फर्क दिखाई पड़ता है खोज में ये पता लगा है कि जहां ये दोनों महासागर मिलते है वहाँ पर जाक की एक दिवार बन जाती है और अलग-अलग घरत्व होने के कारण आपस में मिलाप नहीं हो पाता हलाकि कई शोद करताओं का मानना है कि ऐसा सूर्य की किरलों की वजह से होता है सत्य क्या है ये सवाल आज भी जीवित है